अब K Haryana के सभी वीडियोस पाए सिर्फ एक क्लिक पर। चैनल को सब्सक्राइब करें और फिर बेल आइकन जरूर दबाएं।
नमस्कार, K Haryana पे आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रमेश जाखड़ और इस वक्त मैं मौजूद हूं चौधरी बलराम इंटरनेशनल स्कूल Nathor में। और यहां पे मैं आपको बता दूं कि छोटे बच्चों का एक कंपटीशन रखा गया था और वो कंपटीशन किस प्रकार से यहाँ पे रहा और किस प्रकार से उस कंपटीशन में बच्चों ने परफॉर्मेंस दी, टीचर्स की क्या कुछ परफॉर्मेंस थी, टीचर्स की परफॉर्मेंस जानने के लिए खास तौर पे इस कंपटीशन एग्जाम का एक आयोजन करवाया गया था CBI स्कूल के द्वारा। तो चलिए आपको दिखाते हैं एक विस्तृत और पूरी रिपोर्ट कि आखिर क्या कुछ इस कंपटीशन में था, क्या क्या प्राइज थे, क्या कुछ इस कंपटीशन का मुख्य उद्देश्य था। चौधरी बलराम इंटरनेशनल स्कूल Nathor में एक परफॉर्मेंस टेस्ट का आयोजन करवाया गया। इस टेस्ट में बच्चों की परफॉर्मेंस के साथ साथ अध्यापकों की गुणवत्ता को भी जांचा गया। इस टेस्ट को 3 भागों में विभाजित किया गया था, जिसमें से पहला भाग था कि बच्चे घर में कैसा बर्ताव करते हैं, इसके लिए अभिभावकों से जवाब मांगा गया। इसके साथ साथ बच्चा पढ़ाई में कैसा है यह जानने के लिए टेस्ट का आयोजन किया गया और अध्यापक से अभिभावक कितना संतुष्ट हैं इसके लिए भी अभिभावकों से जवाब मांगा गया। इन तमाम पहलुओं को ध्यान में रखते हुए 8 कक्षाओं में से प्रथम, द्वितीय और तृतीय कक्षाओं का चयन किया गया। वह उस कक्षा के अध्यापक को भी सम्मानित किया गया। CBI स्कूल द्वारा आयोजित इस परफॉर्मेंस टेस्ट में यूकेजी कक्षा को प्रथम स्थान मिला व कक्षा इंचार्ज उर्मिला को 4 कुर्सी व टेबल देकर सम्मानित किया गया।
सर, ये हमने एक टारगेट रखा कंपटीशन के दौरान। ये पूरे स्कूल में जो LKG से लेके और 7th class तक पूरा कंपटीशन होगा क्लास का, जिसे हम 2 मैडम्स हैं, उर्मिला मैडम और मैं UKG class में, तो हमने बहुत ही हार्डवर्क के साथ छोटे छोटे बच्चों के साथ ये फर्स्ट पोजीशन गेट करने के लिए हार्डवर्क के साथ बच्चों को ये वर्क करवाया और उन्होंने भी एक कंपटीशन को समझा और हार्डवर्क करके उन्होंने ये फर्स्ट पोजीशन है वो गेट की क्लास की।
जैसे कि आज हमारे स्कूल में परसेंटेज टेस्ट का रिजल्ट निकाला गया है, जिसमें फर्स्ट UKG और सेकंड फर्स्ट और थर्ड में सेकंड क्लास आई है। सभी स्टाफ से यही गुजारिश है कि बच्चों को यूं ही टीच करवाते रहे कि आने वाले समय में बच्चों का भविष्य उज्जवल बन सके।
द्वितीय स्थान पर रहने वाली प्रथम कक्षा के इंचार्ज नीलम को 2 कुर्सी व टेबल देकर सम्मानित किया गया।
सर 15 नवंबर को हमारे स्कूल में कंपटीशन था, जिसमें बच्चों का टेस्ट हुआ था। उसमें बच्चों के मार्क्स थे और बच्चों का घर पे बिहेवियर कैसा है वो भी था, और क्लास टीचर का बिहेवियर और क्लास टीचर का टीच करवाने का तरीका भी एनालाइज किया गया था, जिसमें सर फर्स्ट क्लास के बच्चों ने हार्डवर्क किया और सेकंड पोजीशन हासिल की। इसमें बच्चों के पेरेंट्स से भी पॉजिटिव आंसर आए थे सर, भी बच्चों का घर पे अच्छा बिहेवियर है और इसमें सभी बच्चों ने हार्डवर्क किया।
तो आप इस टेस्ट को किस तरह से देखते हैं, बच्चों में किस तरह से विकास होगा इस टेस्ट से और जो टीचर हैं उनको किस तरह से इंस्पिरेशन मिलेगी?
इसमें सर कभी कंपटीशन के हिसाब से टीचर्स में भी आपस में कंपटीशन हो जाता है और वो ज़्यादा हार्ड वर्क करते हैं और बच्चों में भी एक टारगेट होता है कि वो पोजीशन हासिल करें, तो इस हिसाब से बच्चे भी अच्छी स्टडी करते हैं।
इस परफॉर्मेंस टेस्ट में तृतीय स्थान पर रहने वाली दूसरी कक्षा की इंचार्ज शारदा को दीवार घड़ी देकर सम्मानित किया गया।
जो टेस्ट हुआ है उससे बच्चों को बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हुआ है। टारगेट ये था कि वो उनके हैंडराइटिंग वगैरह सब कुछ अच्छा हो और इससे उनमें अच्छी प्रोग्रेस हुई है कि वो कैसे लर्न कर पाते हैं, भी रीड कैसे कर पाते हैं, अंडरस्टूड हैं या नहीं है, टीचर्स से वो अंडरस्टूड हैं या नहीं है, उनके बिहेवियर कैसा है एट होम पे and as well as in school also भी उनका बिहेवियर कैसा है, कैसे वो प्ले करते हैं, कैसे वो स्टडी करते हैं। क्रेडिट सर मेरे स्टूडेंट्स का ही है, एज वेल एज वो इतने छोटे बच्चे हैं फिर भी उन्होंने बहुत ज़्यादा अच्छा कंपटीशन किया। अभी वो आगे आने की कोशिश करते हैं, उनमें अच्छा कॉन्फिडेंस है कि हम आगे आने की कोशिश करें, सक्सेस हों और मुझे लगता है नेक्स्ट टाइम वो फर्स्ट आने की वो और अच्छी कोशिश करेंगे।
तो पूरी रिपोर्ट आपने देखी किस प्रकार से फर्स्ट, सेकंड और थर्ड क्लासेस निकाली गई, पूरे क्लास का परफॉर्मेंस टेस्ट लिया गया और उनके टीचर्स साहिबान ने क्या कुछ कहा। चलिए अभी इस पूरे विषय पर हम चर्चा करते हैं CBI स्कूल के मैनेजिंग डायरेक्टर रोहतास जी से। रोहतास जी, अगर सबसे पहले तो मैं जानना चाहूँ तो ये जो आपने टेस्ट एक परफॉर्मेंस टेस्ट का आयोजन करवाया था, क्या कुछ मुख्य उद्देश्य है इस टेस्ट का?
ये सबसे पहले तो ये बताना चाहूँगा कि एक नई तरह की इन्वेंशन थी परसेंटेज टेस्ट। हालांकि किसी भी आप शैक्षणिक जो संस्थान है वहाँ पर इस तरह का परसेंटेज टेस्ट नहीं होता है। हमने एक इस तरह का परसेंटेज टेस्ट निकाला कि इसमें बच्चों के साथ साथ उस बच्चों के जो संबंधित जो क्लास के टीचर हैं उनका भी एनालाइज हो जाता है कि किस तरह से टीच करवा रहे हैं और किस तरह से बच्चों ने किए हैं। तो पहले तो हमने सिर्फ रिटन टेस्ट लिया था, इस बार हमने 3-4 चीज़ें और ऐड की थी। तो बताना चाहूँगा, एक तो चीज़ थी इसमें रिटन टेस्ट, और एक था हमने एक स्लिप भेजी थी एट होम स्टूडेंट्स के पेरेंट्स को भेजी थी कि आपके बच्चों का रिस्पॉन्स किस तरह से है, यानी कि बिहेवियर किस तरह से है। तो उनका बिहेवियर पे हमने परसेंटेज बनाई, उनकी रिटन टेस्ट पे हमने परसेंटेज बनाई, और उनकी जो नोटबुक थी हैंड राइटिंग उसके ऊपर हमने परसेंटेज बनाई, और इसके साथ साथ जो बड़ी ज़रूरी थी हमने एक और परसेंटेज बनाई, वो थी इंग्लिश स्पीकिंग की। इन चारों चीज़ों का हमने एक रेशो निकाल के और वो परसेंटेज हमने तय की थी, और इस तरह से हमने क्लासों का फर्स्ट, सेकंड और थर्ड निकाला था।
सर, आपने जब स्कूल की शुरुआत की थी तब आपके पास महज 50 या 60 बच्चे शायद थे, उस समय आपने शुरू किया था। तो आज जो लोगों का रिस्पॉन्स है वो कैसा आपके प्रति है, कितने बच्चों की स्ट्रेंथ अब तक आपके स्कूल में हो चुकी है?
बताना चाहूँगा जी, जब स्कूल हमने स्टार्ट किया था लगभग 2 सेशन इसको कंप्लीट हो गए हैं, तो 50-60 बच्चे थे, और ये बहुत ही खुशी की बात है, ये पूरे एरिया के लिए बात खुशी की है और हमारे लिए भी खुशी की है, स्टूडेंट्स के लिए भी खुशी की बात है कि आज अपने विद्यालय में 250 बच्चे यानी कि 250 स्टूडेंट से ऊपर ही हैं।
तो इसका मुख्य कारण अगर आप जानना चाहोगे तो हमारा ट्रेडमार्क है, ट्रेडमार्क CBI का जो है उसमें ये रहा कि हमने तीन चीज़ों पे फोकस किया था और इन चीज़ों को मैं बताना चाहूँगा K Haryana टीम के माध्यम से ऑल जो एरिया के है यहाँ पे बताना चाहूँगा कि उन तीन चीज़ों के साथ में मैं कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगा। तो सबसे पहला ट्रेडमार्क था कि मैंने ये कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया कि अब 250 स्टूडेंट हैं, अगर 250 स्टूडेंट से हम यहाँ 7 या 8 टीचर होते, स्टाफ मेंबर होते तो काम चल सकता था, लेकिन ऐसा हमने कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। तो जैसा कि भारत सरकार द्वारा एक क्राइटेरिया फिक्स किया गया है स्टूडेंट पर क्लास के ऊपर एक टीचर के पास कितने स्टूडेंट होने चाहिए, तो उस हिसाब से 25 स्टूडेंट होने चाहिए एक टीचर के पास, तो हमने उस क्राइटेरिया को फॉलो किया। नंबर 2, सबसे बड़ा ट्रेडमार्क है जी, आप CBI का कहीं भी इसको फाइंड आउट करके देख लेना, इंग्लिश स्पीकिंग। इंग्लिश स्पीकिंग मैंने खुद आईलेट्स और टोफेल चंडीगढ़ से किया हुआ है और यही स्टूडेंट्स को मैं और स्टाफ मेंबर्स को करवा रहा हूँ। और बड़ी ये आश्चर्यजनक बात होगी अगर आप इस बात को नोट करोगे तो CBI school के अंदर 8 o'clock to 2:30 यानी कि मॉर्निंग से लेकर इवनिंग तक जब तक बच्चे जाते हैं इंग्लिश टू इंग्लिश स्पीक की जाती है। अगर कोई सिंगल वर्ड हिंदी यूज किया जाता है तो उस स्टूडेंट को हम मोटिवेट करते हैं। और सेकंड और थर्ड थिंग, तीसरी बात ये थी कि हमारी सबसे बढ़िया बात थी कि ऑल स्टूडेंट, जैसे 250 स्टूडेंट है, 10 हम स्टाफ मेंबर हैं, लगभग 260 यहाँ पर हम कार्यरत हैं या कोई शिक्षा ग्रहण कर रहा है। इनकी आप हैंड राइटिंग देखोगे, किसी भी नोटबुक की उठा के आप हैंड राइटिंग देख लो, उनकी हैंड राइटिंग लगभग कंप्यूटर के जैसे जैसे राइट की होती है, जिस तरह से अपने टाइपिंग की होती है उस तरह से हैंड राइटिंग होगी। तो पूरी तरह से हैंड राइटिंग पे, इंग्लिश पे और एक स्टाफ पे हमने पूरी तरह से ये मैंने ट्रेडमार्क पहले ही बनाए थे और इन पे हम कायम हैं। और इसी कारण बहुत ही शुक्रगुजार है इस एरिया का, जो कि हमारी स्ट्रेंथ बढ़ रही है और इन्हीं कारणों से दिनों दिन ये स्कूल, ये संस्था है जो प्रगति कर रही है।
चलिए।